चलिए आज बनाते हैं पाँच मिनट में बनने वाला ऐसा Testy नाश्ता जिसे बनाना बहुत ज़्यादा आसान है। तो चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं। अगर वीडियो पसंद आएगी तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को छोटा सा लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। इस नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले एक मिक्सिंग बाउल में मैं यहाँ ले रही हूँ आधा कप सूजी। आधे कप सूजी से बहुत सारा नाश्ता बन करके तैयार हो जाता है। बाइंडिंग के लिए मैं यहाँ डाली हूँ वन थर्ड कप मैदा। मैदे की जगह पे आप गेहूँ के आटे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसमें मैं डालूँगी दो चम्मच फ्रेश दही। आप चाहें तो जितना सूजी लिए हैं, अगर आपको ज़्यादा दही खाने के शौकीन है तो जितना सूजी है उतना ही दही का इस्तेमाल कर सकते हैं, नहीं तो दो चम्मच दही में भी इस रेसिपी को आप बना सकते हैं। अब चलिए अब इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसको मिक्स करेंगे। याद रहे कि इस नाश्ते को बनाते समय ज़्यादा पानी का इस्तेमाल ना करें, थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल के इसको अच्छे तरीके से आप मिक्स करें। आधा कप सूजी और वन थर्ड कप मैदा को मिक्स करने के लिए मैं यहाँ आधा कप पानी का इस्तेमाल की हूँ। आप थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल के मिक्स करके इसे साइड में रख दें। अब लेंगे एक मिक्सर का जार और उसमें मैं डाल रही हूँ आधा कप फ्रेश मटर। आप मटर की जो क्वांटिटी है अपने हिसाब से कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। मैं जितना सूजी ली हूँ उतना ही मटर का इस्तेमाल कर रही हूँ। मटर को मिक्सर के जार में डाल करके बिना पानी डाले हुए इस तरीके से पल्स मोड में चलाते हुए दरदरा पीस लेंगे। देखिए मटर को किस तरीके से पीसना है। मटर को पीसते समय बिल्कुल भी पानी का इस्तेमाल ना करें। अब देखिए पाँच मिनट के लिए मैं सूजी को छोड़ दी थी फूलने के लिए, तो सूजी जो है अच्छे तरीके से फूल चुका है, लेकिन इस स्टेज पे हम पानी का इस्तेमाल नहीं करेंगे। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी सब्जियां, जैसे कि एक चौथाई चम्मच डाल देंगे ग्रेट किया हुआ अदरक, एक मीडियम साइज का प्याज डालेंगे एकदम बारीक कट करके, थोड़ा सा डाल देंगे हरी मिर्च एकदम बारीक कट करके। आपको जितना तीखा खाना पसंद है उसके हिसाब से आप हरी मिर्च डालें। थोड़ा सा फ्लेवर के लिए डाल देंगे फ्रेश कटा हुआ हरा धनिया। अगर आप लहसुन खाते हैं तो आप इसमें अगर या फिर पकौड़ी में आपको लहसुन का फ्लेवर पसंद है तो दो लहसुन की कलियाँ को इस तरीके से कद्दूकस करके डालें, या फिर लहसुन का पेस्ट भी डाल सकते हैं एक चौथाई चम्मच। अब इसमें हम डाल देंगे मटर जो हम पीस करके रखे हुए थे। मटर को डालने के बाद थोड़े से मसाले ऐड कर लेते हैं, जैसे कि आधा छोटा चम्मच कूटा हुआ लाल मिर्च, आधा छोटा चम्मच डाल देंगे अजवाइन, अजवाइन का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। आधा छोटा चम्मच डाल देंगे कूटा हुआ लाल मिर्च। अगर आपके पास कूटा हुआ लाल मिर्च नहीं है तो लाल मिर्च का पाउडर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। स्वाद के अनुसार आधा छोटा चम्मच हम इसमें नमक डाल देंगे और सभी चीज़ों को एक बार हम मिक्स कर लेंगे। समय जब आप सूजी को इस सारी सब्जियों के साथ मिक्स कर रहे हैं ना, तो हाथों से ही आप इसे मिक्स करें, चम्मच से बिल्कुल भी मिक्स ना करें, नहीं तो आपको अंदाज़ा नहीं मिलेगा कि जो हम बैटर बना रहे हैं वो कितना गाढ़ा है या फिर पतला है। देखिए बैटर को हम अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे और सबसे पहले हाथों को धो करके गीला कर लेंगे। देखिए हाथ जो है गीला ही होना चाहिए, तभी आप इस नाश्ते को बना सकते हैं। और देखिए थोड़ा सा आप मिश्रण को उठा कर देखिए, अगर अच्छे तरीके से ये बंध जा रहा है यानी कि एक साथ हो जा रहा है ना, तो आप इस रेसिपी को बना सकते हैं। चलिए अब इसे फ्राई करते हैं। फ्राई करने के लिए तेल को मीडियम गरम रखें और गैस का फ्लेम जो है मीडियम पे ही रखें इस नाश्ते को फ्राई करते समय। सबसे अच्छी बात कि आपकी जितनी बड़ी सी कढ़ाई होगी उतनी ज़्यादा आप पकौड़ी एक बार में फ्राई कर सकते हैं। बिल्कुल भी एक दूसरे में ये चिपकते नहीं हैं। जैसे ही आप पकौड़ी को तेल में डालें, कुछ मिनट के लिए छोड़ दें, जैसे ही ये नीचे से क्रिस्पी हो जाएगा फिर आप इसे पलट सकते हैं। देखिए एक दूसरे में बिल्कुल भी पकौड़ियाँ जो है सटी नहीं है, यानी कि चिपकी नहीं है, बहुत ही आसानी तरीके से आप इस पकौड़ी को फ्राई कर सकते हैं। देखिए, एक बैच को मैं फ्राई कर ली हूँ। एक बैच को फ्राई करने में कम से कम आपको तीन से चार मिनट का ही समय लगेगा। अब देखिए, सेकंड बैच भी मैं फ्राई करके दिखा दे रही हूँ। देखिएगा, बिल्कुल भी एक दूसरे में चिपकेंगे नहीं। और देखिए, सेकंड बैच में मैं कितने सारी पकौड़ियों को फ्राई करके रेडी की हूँ। अगर आप भी पकौड़ी खाने के शौकीन हैं या फिर शाम में छोटी मोटी सी भूख लग जाती है, चाय के साथ कुछ क्रिस्पी और चटपटा खाने के शौकीन हैं, तो इस नाश्ते को बनाइएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। और देखिए, सेकंड बैच को भी मैं फ्राई कर ली हूँ। देखिए कितने अच्छे तरीके से फ्राई हो चुके हैं। चलिए अब इसे सर्व कर लेते हैं। इसे सर्व करते समय आप किसी भी चटनी के साथ सर्व करें, चाय के साथ इसे खा सकते हैं, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ आप मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, अपने फ्रेंड्स और फैमिली में ज़रूर शेयर कीजिएगा और कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि आज की रेसिपी मेरी कैसी लगी।